नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Binani इंडस्ट्रीज़ के बारे में। दोस्तों बिल्डिंग मटेरियल्स की कंपनी है, अंबुजा सीमेंट है दोस्तों, अल्ट्राटेक सीमेंट है, एसी और दोस्तों बिल्डिंग मटेरियल्स बनाती है। दोस्तों बात करेंगे आज की, तो दोस्तों stock ने यहाँ पर वन वीक के अंदर यहाँ पर 27% का रिटर्न दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों आज पूरे मार्केट के अंदर देखोगे तो यहाँ पर 10% की अपर सर्किट देखने को मिली है। तो जानेंगे सारी डिटेल्स, तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। अगर आपने यह stock में इन्वेस्टमेंट किया है या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए। इंपॉर्टेंट अपडेट्स लगातार मिलती रहेगी। अब आप ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। लास्ट वन ईयर की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे तो लास्ट वन ईयर की बात करेंगे यहाँ पर, तो दोस्तों जो stock का सपोर्ट है यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर तेरह रुपये के आसपास का सपोर्ट है। वहाँ से stock दोस्तों कई बार बाउंस बैक करता है तो दोस्तों सत्रह से उन्नीस रुपये के आसपास जाता है और दोस्तों उन्नीस का रेजिस्टेंस तोड़ता है तो ट्वेंटी के आसपास जाता है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के आसपास। तो फिलहाल अभी यहाँ पर यही हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो जो सपोर्ट मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है वो सपोर्ट पे टच हुआ stock, यहाँ पर आप देख सकते हो। और दोस्तों बाउंस बैक करके stock अभी जो ट्रेड कर रहा है उन्नीस के लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये कुछ stock के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस थे। और दोस्तों बात करेंगे लास्ट फाइव साल की, तो फाइव साल के अंदर यहाँ पर जो दो हज़ार तेईस में हाई लगाया था वो थर्टी थ्री का है। अगर ट्वेंटी के ऊपर क्रॉस आउट होता है तो दूसरा रेजिस्टेंस रहेगा ट्वेंटी थ्री का और दोस्तों उसके ऊपर रहेगा थर्टी थ्री का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, तो ये आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। और दोस्तों यहाँ पर ये कुछ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, ये लेवल्स आपको ध्यान रखना है। बाकी आपको इन्वेस्टमेंट करना हो तो आपको अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेके इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दोस्तों पेनी stock है इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, पेनी stock में हाई वॉलेटिलिटी रहती है और ऐसे stock में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से जरूर राय ले। आपका stock के अंदर स्टॉप लॉस रह सकता है पंद्रह रुपये के आसपास स्टॉप लॉस लगा सकते हो आप, और दोस्तों टारगेट लगा सकते हो ट्वेंटी वन के आसपास शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। बाकी अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेके इन्वेस्टमेंट करें। और शेयर मार्केट की लेटेस्ट जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहेगी। जय हिंद।